तो जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों कि अगर हम सभी का पैसा अगर गलत तरीके से, यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप लोग कहीं पे दूसरे जगह पे अगर पैसा सेंड कर रहे थे, अगर आपका गलती से अगर किसी अकाउंट नंबर या मोबाइल नंबर पे पैसा अगर सेंड हो जाता है दोस्तों, चाहे आपका एक हज़ार रुपये हो, चाहे पाँच सौ रुपये हो, चाहे दो सौ रुपये हो, चाहे एक रुपये हो, तो दोस्तों उस पैसे को आप किस तरीके से हंड्रेड परसेंट एकदम आपने रिटर्न ले सकते हैं दोस्तों मोबाइल फ़ोन से। दोस्तों एकदम ऑनलाइन तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप सभी को फ़ोन पे से अगर आपका पैसा गलत तरीके से अगर गल, गलत जगह पे अगर ट्रांसफ़र हुआ है तो सिर्फ आप सभी को दोस्तों मैं फ़ोन पे का प्रोसेस बताने वाला हूं, ठीक है। गूगल पे का मैं प्रोसेस नहीं बताने वाला दोस्तों। तो आप सभी को अगर मैं बता दूं, अगर आप लोगों ने दोस्तों इस चीज़ को देख कर अगर आप, आप लोग हमारे वीडियोज़ पर क्लिक किए हैं तो बिल्कुल आप लोग सही वीडियोज़ पर पहुँचे हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप फ़ोन पे के अंदर जो आपका बैलेंस जो अगर गलत तरीके से अगर किसी के पास ट्रांसफ़र हो जाता है तो उसे किस तरीके से आप रिफंड करा सकते हैं, मैं आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को हमारे लाल वाले बटन को दबा के सब्सक्राइब करना, घंटे को ऑल पे क्लिक करना दोस्तों, जिससे मेरा नया आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले दोस्तों। पूरा कंप्लीट जानकारी एकदम आपको ट्यूटोरियल मैं आपको एकदम विस्तार से समझाऊंगा दोस्तों, बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा तभी आपका ये काम हो पाएगा दोस्तों। नहीं तो दोस्तों पैसे जाने के बाद हम सभी के पास बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं सारा चीज़ को कट करता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हो कि हमने यहाँ पर चौदह सौ रुपये भी मिस्टेक से दोस्तों यहाँ पर मैंने गलत यहाँ पर इससे भेज दिया। अब हालांकि दोस्तों मैं इसको इस टॉपिक पर मैं वीडियोज़ बनाना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे से यहाँ पर गलती से जैसे मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया इस बंदे को, उसके बाद मुझे यहाँ पर मेरा एकदम जब मैं चेक किया दोस्तों हिस्ट्री जब चेक करा तो देख रहा कि मैंने इस बंदे को गलत जगह में पैसे भेज दिया, मुझे भेजना कहीं और था। तो दोस्तों इस बंदे से मैं कांटेक्ट भी कर रहा हूँ, लेकिन कांटेक्ट होने के बाद भी इस बंदे से मेरा रिसीव नहीं हो रहा है, किसी प्रकार से बात नहीं हो रहा है। तो हम इस बंदे का जो हमारे पास जो पैसा हमारा जो गया है उसको हम किस तरीके से मोबाइल फ़ोन से ही दोस्तों एकदम वापस ले सकते हैं बिल्कुल आराम से। लेकिन यहाँ पर मैं आपको क्लियर करूँ दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर ध्यान रखना होगा कुछ चीज़ों का। तो चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ इस वीडियो में। वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना दोस्तों अगर आप लोगों ने नहीं किया होगा तो। आगे भी आपको इसी तरह का बैंकिंग से रिलेटेड हमारे चैनल पर अपडेट मिलती रहती है। चलिए आगे देखते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले आप को फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। अब जैसे कि यहाँ पर हम ओपन करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपसे को अपना अलाउ जो फिंगर जो आपका जो रहता है वो आपको मांगेगा। उसके बाद दोस्तों मांगने के बाद यहाँ पर आपको अपने हिस्ट्री पे क्लिक करना है। याद रखना दोस्तों आपको अपने हिस्ट्री पे क्लिक करना है। अब इस बंदे को दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इस बंदे को गलत तरीके से मैंने यहाँ पर मिस्टेक से बाय मिस्टेक यहाँ पर मैंने इसे पैसा सेंड कर दिया। आप इस वाले ऑप्शन पे आने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, इस चीज़ को पहले आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। चलिए मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट पे क्लिक कर दिया दोस्तों। अब जो स्टेप मैं बता रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको एक नीचे ऑप्शन दिया गया दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आपको कॉन्टैक्ट फ़ोन पे सपोर्ट, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपसे एक टोकन नंबर अभी तुरंत यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाएगा, यानी कि दोस्तों आपको जो एक है यहाँ से टोकन नंबर आपको यहाँ पर आपको एक फ़ोनपे की तरफ से मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। जिस अकाउंट में आप लोगों ने पैसा भेजा है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा इस तरीके का एक ऑप्शन। देख सकते हैं अकाउंट होल्डर का आपको नाम मिल जाएगा, जिस अकाउंट में ये पैसा गया उसका नाम यहाँ पर मिल जाएगा। मैंने गलत से खाते में पैसे भेजा, आपको ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं गलत तरीके से पैसा अगर अधिक जाने, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको एक टिकट नंबर यानी कि दोस्तों एक टोकन नंबर आपको यहाँ पर एक प्रोवाइड कराया जाता है। तो इस नंबर को आपको कॉपी करना होगा दोस्तों, ठीक है ना। हमने आपके लिए टिकट यहाँ पर दोस्तों टिकट बनाई, यानी कि दोस्तों जो आपका पैसा है वो ट्रैक करने में इसी प्रकार से मदद आपको करने वाला है। तो इसे हम कॉपी कर लेंगे। अब जैसे दोस्तों हम इस नंबर को कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपसे को बहुत सारा ऑप्शन देने को मिलेगा दोस्तों, लेकिन आपको कहीं भी कुछ नहीं करना है। बस सिंपल से आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा व्यू टिकट, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। कितना आपने इसको ट्रांजैक्शन किया हुआ ये आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लोडिंग, आपको यहाँ पर न्यू ट्रैक पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जो आपका जो आप लोगों ने जो यहाँ पर जो बैलेंस अभी गलती से मिस्टेक से भेजा, जैसे कि मैंने इसे चौदह सौ भेजा है, तो यहाँ पर आपको एक टोकन आईडी मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। ऊपर में ही जो जितना भी आप लोगों ने जो ट्रांजैक्शन किया दोस्तों, तो आपको उसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैंने चौदह सौ गलत से भेजा है, यहाँ पर आपको रिप्ले ऑल ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देने को मिल जाएगा, यानी कि ऐड फाइल, जो आप लोगों ने अभी जो स्क्रीनशॉट लिया दोस्तों, जो ट्रांजैक्शन करते वक्त इसको इसके ऊपर में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट को ले लेना, जो स्क्रीनशॉट अभी आप लोगों ने अभी फर्स्ट में लिया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रिप्ले पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपका रिक्वेस्ट चला गया दोस्तों फ़ोनपे के अंदर। दोस्तों आपको ये 24 से 48 घंटे के अंदर या 7 दिन के अंदर भी आपको ये पैसा आपको रिफंड कर देता है। अगर आपको यहाँ से भी रिफंड नहीं होता दोस्तों, तो मैं आपको एक नंबर बता रहा हूँ दोस्तों, उस नंबर पर आप डायरेक्ट कॉल करके डायरेक्ट वहाँ से रिफंड करा सकते हैं। तो चलिए मैं नंबर बता देता हूँ दोस्तों, ताकि आप सभी को किसी प्रकार का कोई समस्या ना हो दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को एक नंबर देखने को मिल रहा होगा दोस्तों फ़ोनपे की तरफ से दोस्तों, जो आपको इसी नंबर पर कॉल कर लेना दोस्तों। नंबर मैंने यहाँ पर आप सभी को स्क्रीन पर बता दिया है, आप इस नंबर पर दोस्तों कॉल करके शिकायत दर्ज करा सकते हैं और बिल्कुल आसानी से दोस्तों आप अपना पैसे को रिफंड करा सकते हैं। इसके बावजूद भी अगर आप सभी को अपना पैसा रिफंड नहीं हो रहा दोस्तों, तो आप लोग क्या करें दोस्तों, आप लोग अपने बैंक के ही दोस्तों नज़दीकी बैंक में जाए दोस्तों, और वहाँ पर जाने के बाद वो ट्रांजेक्शन I D दिखाएँ, जिससे आपका उस अकाउंट होल्डर का दोस्तों जो अकाउंट है वो ब्लॉक कर देगा और उसको यहाँ पर दोस्तों बैंक में आ करके दोस्तों उस पैसे को आपको रिफंड उसको करना पड़ेगा। तो दोस्तों जो तरीका था दोस्तों ऑनलाइन, उन्होंने मैंने आप सभी को सारा तरीका बता दिया दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।